तो दोस्ते एक वाई फिर से Realme ने Realme 3 और Realme 3 आई यूजर्स के लिए Realme UI की जो बीटा या फिर ट्रायल अप्लिकेशन के लिए ट्रायल वर्जन देने के लिए तैयार है एक वाई फिर से ट्रायल अप्डेट के लिए अप्लाय होना शुरू हो चुका है तो जिन यूजर्स को पिछली बार अप्डेट नहीं मिला था वो यूजर्स इस बार अप्लाय कर सकते हैं दोस्तों अप्लाय किस तरह से करना है आज किस वीडियो में हम आपको बताएंगे और थोरा सा जल्दी करिएगा चुकि वीडियो भी थोरा डिले आई है तो हो सकता है जब तक आप जाएंगे वहाँ पर कोटा फुल हो जाएगी चुकि 3000 यूजर्स के लिए इस बार जो है कोटा को ओपन किया गया है यानि कि 3000 यूजर्स नहीं अभी अप्लाय कर सकते हैं तो किस तरह से अप्लाय करना है चलिए जल्दी से हम आपको बता देते हैं अगर आप Realme 3 और Realme 3 I के यूजर्स हैं और Realme UI के अपडेट का इंतजा होगी और यहां पर हम आपको बता दे कि जो यूजर्स अप्लाय कर सकते हैं तो चलिए देखे लेते हैं सबसे पहले आपको जाना है सेटिंग्स पे अपने मोबाइल के सब उसके बाद नीचे जाएंगे जब नीचे जाएंगे तो सौफ्ट्वियर अपडेट का आपको वह करना है जिदिदे के तब आपको ट्राइल बरजन दिखाए देगा और तब दाके ट्राइल वर्जन पर क्लिक करेंगे तो वह फ़र्म होगी रियल मिय पर कु अर्ली एक्सिस की लेकिन ध्याद दोस्तों रहे की यहां पर कोटा रिमेनिंग होना जैसा कि आप देख सकते हैं मैं वीडियो जब बना रहा हूँ तो 3000 में से 1500 कोटा कम्पलीट हो चुके है, 1500 remaining है, जल्दी से आप अप्लाइ करेंगे, अप्लाइ करने के लिए बस आपको नीचे मोबाइल नंबर देना है, एकक्सेश के लिए अप्लाइ कर पाएंगे, तो दोस्तों यह थी एक सिंपल सी प् पसंद आई होगी, वीडियो पसंद आई तो लाइक कीज़े, चैनल को सब्सक्राइब कीज़े, कोई और सवाल मन भी है, तो कमेंट कीजे, कोई और डिवाइस से एक अगर आप अप्डेट चाहते हैं, तो कमेंट कीज़े, मिलते हैं किसी और वीडियो में, हमें दीजिये आजए अजट thank you